सोशल मेडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें दो बंदर पेड के खोकले तने के बीच फस जाते हैं तभी एक व्यक्ति आता है और उन्हें वहां से बाहर निकालता है वाइरल वीडियो में देखा जा सकता है कि पेड के खोकले तने के बीच दो बंदर के बच्चे फसे हुए हैं और दोनों ही काफी डरे हुए हैं ऐसे में उस बंदर का बड़ा भाई अपने छोटे भाई को कस कर पकड़ लेता है और दोनों ही बहराने के लिए काफी तड़पते हैं वो दोनों उपर की तरफ देखते हैं और उपर चड़ कर वहां से निकलने की कोशिश करते हैं लेकिन वो इतने जादा सहमे हुए हैं कि वो फिर से उस पेड के खोकले तने में वापस चले जाते हैं तब ही वहां से एक व्यक्ति आता है और जैसे ही उसे दिखता है कि ये दोनों बेजुबान फसे हुए हैं तो वो उस पेड के कटे हुए खोकले तने को उल्टा कर देता है ताकि उन्हें निकलने में आसानी हो जिसके बाद वो बड़ी ही सावधानी के साथ उन दोनों को आरा कि ये दोनों एक दूसरे से कितना जादा प्यार करते हैं और एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते इस वीडियो को अब तक कई लोग देख चुके हैं साथ ही अलग-अलग तरह की प्रतिकरिया दे रहे हैं और अपने अधर सोशल मीडिया अकाउंट पर भी इस वीडियो को श अपने परिवार से बेहद प्यार करते हैं और ये अपने परिवार के बिना नहीं रह सकते अगर वो बंदर चाहता तो अपने भाई को छोड़के बाहर आ सकता था लेकिन उसने ऐसा नहीं किया इस वीडियो को देख कई लोग भावुक हो गए जहां इंसानों में भाई-भ भाई के बीच प्यार खत्म हो गया है वहीं ये बेजुबानों से हमें सीख लेनी चाहिए कि रिष्टे किस तरह निभाए जाते हैं इस वीडियो को देखने के बाद लोगों ने अलग-अलग तरह के रियाक्शन दिये आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन म जरूर बताएं और साथ ही हमारे आम आदमी पेश को फॉलो करें और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें करें